नमस्कार, अभी हम हैं भगवान वाल्मीकि आश्रम नेहरु पार्क में और हमारे साथ हैं स्वामी विवेकनाथ जी महाराज जो आश्रम के संचालक हैं। जो 22 जनवरी को अयोध्या में रामलला प्राण प्रतिष्ठा हुई तो उसमें पहले दिन ही 22 तारीख को ही स्वामी जी को रामलला का दर्शन करने का अवसर मिला था। कैसा अनुभव रहा था स्वामी जी?
सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से देशवासियों को रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के शुभ अवसर पर शुभ कार्य के लिए मैं पूरे देशवासियों को बधाई देना चाहता हूँ। प्राण प्रतिष्ठा एक ऐतिहासिक कार्य था। सभी जानते हैं, लगभग 500 वर्ष संघर्ष चला, जिसमें हमारे तमाम राम भक्त आंदोलन में शहीद हुए। मैं उन शहीदों को भी श्रद्धांजलि देना चाहता हूँ। ये भगवान राम के मंदिर की जो प्राण प्रतिष्ठा है, ये ऐतिहासिक तो है ही है साथ साथ हिंदू धर्म के मान सम्मान से जुड़ा हुआ भी एक मुद्दा था। एक लंबे संघर्ष के बाद इसमें हमें कामयाबी मिली। प्राण प्रतिष्ठा का जो क्षण क्षण था, वह अद्भुत था। वहाँ की जो व्यवस्था थी, बहुत सुंदर व्यवस्था, जिसमें संतों के रहने के लिए मैं समझता हूँ एक अच्छा सा नगर बसा हुआ था, जहाँ हजारों संत व्यवस्थित तरीके से रह पाए वहाँ पर। मुझे भी उस शुभ अवसर पर जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। एक कमरे में तीन संतों को रुकने की व्यवस्था थी। कमरे में लैट्रिन बाथरूम की एक अच्छी व्यवस्था। भोजन के लिए तीन तीन लंगर चल रहे थे, जिसमें पंजाबी लंगर भी था, साउथ इंडियन जो एक लंगर चला हुआ था, एक लंगर और था। तो वहाँ भोजन की किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं थी। साथ साथ जो सेवादार थे वहाँ के, उनकी सेवा अद्भुत थी। मतलब नहाने के लिए पानी की व्यवस्था है, गर्म पानी हो रहा है जगह जगह भगोनों में, साथ साथ चाय की, कॉफ़ी की, गर्म पानी के पीने की व्यवस्था टेबलों के ऊपर रखी हुई है। मतलब एक अद्भुत नज़ारा था, मैं समझता हूँ, जो नगर बसाया है। और इस आयोजन से एक जो सबसे अच्छा जो मैसेज गया, वो ऐतिहासिक कार्य तो था ही, एक समरसता का जो एक मैसेज गया कि वहाँ पर जितने भी लोग गए थे वो एक समान तरीके से उनकी व्यवस्था, एक समान तरीके से उनकी आने जाने की व्यवस्था, एक समान तरीके से उनकी बैठने की व्यवस्था, हर कार्य व्यवस्थित रूप से। जहाँ तक सुरक्षा की दृष्टि से जो मेरा अनुभव रहा, मैं समझता हूँ जिस तरह की सुरक्षा थी वहाँ पर कोई भी गतिविधि गलत हो जाए ऐसी कोई गुंजाइश नहीं थी। मतलब व्यवस्था इतनी अच्छी थी सुरक्षा की। उसके बाद जो व्यवस्था बताई हमारे चंपत राय जी ने, उससे भी बहुत कुछ हमें समझने के लिए मिला कि किस तरह से चार हज़ार लोगों ने निर्माण कार्य में हिस्सा लिया, जिसमें से एक हज़ार जो कर्मचारी थे उनको आमंत्रित किया गया था।
अच्छा अच्छा।
एक हज़ार कर्मचारियों को। उन्होंने कहा सभी को तो नहीं आमंत्रित किया जा सकता क्योंकि व्यवस्था जो है
हाँ हाँ हाँ।
आ, मतलब गड़बड़ा जाती, भीड़ ज़्यादा हो जाती। साथ साथ एक और जो एक ऐतिहासिक कार्य जो हुआ, इसके लिए मैं भारत सरकार को बधाई देना चाहता हूँ कि जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना वो भगवान वाल्मीकि जी के नाम से जो बना है,
जी जी। जी
चूँकि भगवान वाल्मीकि जी के बिना राम का कोई अस्तित्व नहीं है और भगवान राम के बिना भगवान वाल्मीकि जी का अस्तित्व नहीं है। एक दूसरे एक दूसरे के लिए पूरक हैं। तो सबसे पहले पूरे विश्व से जब आगमन होगा यात्रियों का, तो सबसे पहले वो भगवान वाल्मीकि जी के दर्शन करेंगे एयरपोर्ट पर आकर के। तो मैं भारत सरकार के लिए इस कार्य के लिए बधाई देता हूँ कि एक बहुत बहुत अच्छा कार्य किया है। तो बहुत सुंदर कार्य था और जिस तरह से साधु संतों को बैठने की व्यवस्था थी और जिस तरह से बताया गया हमारे देश के प्रधानमंत्री जी के द्वारा, प्रदेश के मुख्यमंत्री जी के द्वारा, एक हमारे पूज्य संत थे जिन्होंने अपना अनुभव जनता के सामने रखा, अतिथियों के सामने रखा। और समापन के बाद सभी को दर्शनों के लिए जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। तो एक अद्भुत क्षण था साधु संतों को प्रथम दर्शनों के लिए। मैं भी वहाँ गया, मुझे भी दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ।
जी जी।
ये अलग बात है कि भीड़ में भीड़ में इतनी तसल्ली से तो दर्शन होना संभव नहीं होता, लेकिन फिर भी साधु संतों ने दर्शन किए और बहुत अच्छा अनुभव रहा मेरा।
जी जी। जी।
हाँ।
पाँच सौ वर्षों के संघर्ष, इंतज़ार और लाखों लोगों के बलिदान के बाद से वो मंदिर खड़ा हुआ और प्राण प्रतिष्ठा हुई। तो जब उस मंदिर में प्रवेश कर रहे थे तो इस इतिहास के अगर परिप्रेक्ष्य में देखें तो अपने अंदर क्या अनुभूति आ रही थी?
देखो, वहाँ पर जितने भी संत उपस्थित थे, मैं समझता हूँ सभी गौरवान्वित महसूस कर रहे थे। एक अद्भुत क्षण था और कुछ तो श्रद्धालु इस तरह से थे जो मैं समझ रहा हूँ रो रहे थे वो खड़े खड़े। वो भी सीन देखने के लिए मिला कि उनको ऐसा लग रहा था कि पता नहीं भगवान राम वहाँ साक्षात दर्शन दे दिए हो। तो ये जो 500 वर्ष का संघर्ष था समय समय पर बताया जाता रहा है और मैं समझता हूँ एक लंबा संघर्ष था, लंबा संघर्ष। हिंदू समाज ने बड़े धैर्य का परिचय दिया एक लंबी लड़ाई लड़ने के लिए और मतलब जब तक कामयाबी नहीं मिली तब तक वो संघर्ष जारी रहा। और आप जानते ही हो कि कितने लोगों ने अपने प्राणों की आहुति इस कार्य में दी। ये हमारे लिए दुखद भी था, क्योंकि हम अपने देश में और अपने स्थान पर हम संघर्ष कर रहे हैं, तो ये हमारे लिए एक दुख का विषय भी है। भाई भगवान राम जब अयोध्या में पैदा हुए हैं तो स्वाभाविक है अगर अयोध्या में मंदिर नहीं बनेगा तो कहाँ बनेगा उनका? अयोध्या में ही बनना चाहिए। लेकिन हमें इसके लिए संघर्ष करना पड़ा।
इसका दुख भी है। संघर्ष नहीं करना चाहिए था, वो प्यार से बन जाना चाहिए था और जब ज़रूरत पड़ी जब ही बन जाना चाहिए था। हाँ।
तो अब मंदिर बन गया है, प्राण प्रतिष्ठा हो गई है, तब हिंदू समाज को समग्र एक व्यापक जो संदेश जाता है वो क्या संदेश है इस मंदिर के निर्माण के बाद?
देखो, सबसे बड़ा जो मैसेज जाता है वो ये एकता का जाता है, भाईचारे का जाता है और मिलकर किसी संघर्ष को करने का भी एक मैसेज जाता है, समरसता का भी मैसेज जाता है। और मैं तो यही कहना चाहूँगा कि जितने भी हमारे देशवासी हैं, सभी मिलजुल करके रहें, एक दूसरा एक दूसरे धर्म का सम्मान करें। ये इतिहास रहा है कि हिंदू समाज ने किसी धर्म का अतिक्रमण नहीं किया है, किसी समाज का अतिक्रमण नहीं किया है, किसी धर्म का। कि किसी को ज़बरदस्ती हिंदू बनाया गया हो ऐसा कभी नहीं हुआ है, या किसी को लालच दे करके हिंदू बनाने का प्रयास किया हो ऐसा भी नहीं हुआ है। लेकिन हमारे देश में तमाम जो धर्म के लोग हैं वो हमारे भोले भाले लोगों को धर्म परिवर्तन के लिए उकसाते हैं। तो हमें उन चीज़ों को ढूंढना पड़ेगा कि हमारे लोग बहकावे में क्यों आ जाते हैं, क्यों धर्म परिवर्तन करते हैं, क्या उनके सामने स्थिति परेशानियां रहती हैं, उन परेशानियों को दूर करने का भी हमें कार्य करना पड़ेगा, जिससे हमारा आ, कोई भी भाई धर्म परिवर्तन ना करे। क्योंकि जब धर्म परिवर्तन होता है तो समाज कमज़ोर होता है, धर्म कमज़ोर होता है और उसका मैसेज भी गलत जाता है अन्य धर्मों में। तो हमें इन चीज़ों पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है।
धन्यवाद सर।
जी।